हेलो फ्रेंड्स, QuizzerBook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम RAJASVA LEKHPAL भर्ती परीक्षा के लिए ग्रामीण परिवेश विषय के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। यह प्रैक्टिस सेट फिफ्थ है। इस क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए, संविधान अधिनियम उन्नीस सौ बानवे तिहत्तर संशोधन महिलाओं को ग्राम सभा, पंचायत समिति तथा जिला परिषद में आरक्षण सुनिश्चित करता है। ऑप्शन बी, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना का मुख्य फोकस महिलाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा विकलांग व्यक्तियों की सहायता करना है। ऑप्शन सी, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना के अंतर्गत तीस परसेंट रोजगार अवसर महिलाओं के लिए आरक्षित है। और ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसमें जो सारे कथन हैं ये सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अन्नपूर्णा स्कीम किस वर्ग के सहायतार्थ लागू की गई है? ऑप्शन ए, वृद्ध नागरिकों के लिए जो वृद्धावस्था पेंशन के योग्य हैं किंतु उन्हें कोई आय प्राप्त नहीं है। ऑप्शन बी, पेंशन प्राप्त वृद्धावस्था नागरिकों के लिए। ऑप्शन सी, अनपढ़ बच्चों के उद्धार के लिए जिनकी आयु चौदह वर्ष से कम है। या ऑप्शन डी, किसानों को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने के लिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वृद्ध नागरिकों के लिए जो वृद्धावस्था पेंशन के योग्य है किंतु उन्हें कोई आय प्राप्त नहीं होती है। इस योजना की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार के लिए की गई थी, परंतु यह योजना अपील दो हज़ार एक से प्रारंभ हुई है। इस योजना का उद्देश्य ऐसे वरिष्ठ नागरिकों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करना है जो असहाय, अति गरीब और अभावग्रस्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वसूली कीमत सामान्यतः किस स्तर पर निर्धारित की जाती है? ऑप्शन ए, बाजार कीमत से कम पर। ऑप्शन बी, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर। ऑप्शन सी, वादा कीमतों पर। या ऑप्शन डी, मंडी कीमतों पर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बाजार कीमत से कम पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सघन कृषि क्षेत्र कार्यक्रम कब शुरू किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ, ऑप्शन सी उन्नीस सौ साठ इकसठ या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिश्रित शस्यन से तात्पर्य है मतलब मिक्स्ड क्रॉपिंग। ऑप्शन ए एक खेत में एक से अधिक फसलों के बीज मिलाकर एक साथ उगाना। ऑप्शन बी एक खेत में एक के बाद दूसरी भिन्न फसल क्रम में उगाना। ऑप्शन सी दो खेतों में एक ही फसल उगाना या ऑप्शन डी दो व्यक्तियों द्वारा साझे में की गई खेती। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक खेत में एक से अधिक फसलों के बीज मिलाकर एक साथ उगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाबार्ड एक शीर्ष वित्तीय संस्था है जो बनी है। ऑप्शन ए व्यापार एवं उद्योग विकास हेतु, ऑप्शन बी ग्रामीण बैंक के विकास हेतु, ऑप्शन सी कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्रों के विकास हेतु या ऑप्शन डी निर्यात विकास हेतु। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्रों के विकास हेतु। नाबार्ड मुंबई महाराष्ट्र अवस्थित भारत का एक शीर्ष बैंक है। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 में हुई थी। नाबार्ड की फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. इसके सीईओ हैं doctor G R Chintala. NABARD एक ऐसी बैंक है जो ग्रामीणों को उनके विकास एवं आर्थिक रूप से उनकी जीवन स्तर सुधारने के लिए उनको ऋण उपलब्ध कराती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनरेगा में महिलाओं का कोटा कितना है? Option A one third, option B one upon two, one option C one upon four या option D one upon ten. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option A one upon three. Next question, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी योजनाएं हैं? Option A four, option B five, option C two या ऑप्शन डी वन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फाइव।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर, ऑप्शन सी उन्नीस सौ अस्सी या ऑप्शन डी उन्नीस सौ नब्बे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर। सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम एक केंद्रीय प्रायोजित कार्यक्रम के रूप में एक एकीकृत क्षेत्र विकास कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था। कार्यक्रम को भूमि, जल, पशुधन और मानव संसाधनों के संरक्षण, विकास और दोहन द्वारा पारिस्थितिक संतुलन को बहाल करने के लिए दीर्घकालिक उपाय के रूप में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरा योजना का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए ग्रामीण शहरी अंतर को दूर करना, ऑप्शन बी गांवों को समाप्त करना, ऑप्शन सी गांवों में बिजली प्रदान करना या ऑप्शन डी गांवों में पानी प्रदान करना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्रामीण शहरी अंतर को दूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है? ऑप्शन ए ज्वार, ऑप्शन बी मक्का, ऑप्शन सी धान या ऑप्शन डी गेहूं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन वाला तिलहन है? ऑप्शन ए सोयाबीन, ऑप्शन बी तिल, ऑप्शन सी मूंगफली या ऑप्शन डी सरसों। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सरसों। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रमुख रूप से आम की किस किस्म का उत्पादन होता है? ऑप्शन ए दशहरी और चौसा, ऑप्शन बी दशहरी और नीलम, ऑप्शन सी अल्फांसो और नीलम या ऑप्शन डी चौसा और अल्फांसो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दशहरी और चौसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रामीण निर्धनों हेतु प्रोफेसर राधाकृष्णन समिति कब बनाई गई? ऑप्शन ए जनवरी 2008, ऑप्शन बी फरवरी 2008, ऑप्शन सी मार्च 2008 या ऑप्शन डी अप्रैल 2008। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अप्रैल 2008।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में सहकारी समितियों संस्थाओं द्वारा सहकारी कृषि निवेश आपूर्ति एवं वितरण योजना में खेती से जुड़े किसानों को दिया जाता है। ऑप्शन ए प्रमाणित बीज, ऑप्शन बी रासायनिक उर्वरक, ऑप्शन सी अल्पकालीन ऋण या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रमाणित बीज भी दिया जाता है, रासायनिक उर्वरक भी दिया जाता है और अल्पकालीन ऋण भी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी योजना स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना का अंग बन गई है? Option A I R D P, option B TRYSEM, option C D W C R A, option D उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। ये तीनों ही बैंकें अब एस जी एस वाई का अंग बन चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी योजना 2011 से राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में चलाई जा रही है? ऑप्शन ए जवाहर रोजगार योजना, option B MNREGA, option C Swarna Jayanti Gram Swaraj Yojana, option D Jawahar Gram Samriddhi Yojana. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, समर्थ योजना में प्रोत्साहित किया जाता है। ऑप्शन ए विधवा, तलाकशुदा, अपेक्षित महिलाओं को तकनीकी शिक्षा प्रदान करने के लिए, ऑप्शन बी उपर्युक्त वर्ग की महिलाओं से कोई लेना देना नहीं, ऑप्शन सी खाती पीती तंदुरुस्त महिलाओं को तकनीकी शिक्षा हेतु, या ऑप्शन डी बच्चों की बच्चों को तकनीकी शिक्षा हेतु। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विधवा, तलाकशुदा, अपेक्षित महिलाओं को तकनीकी शिक्षा प्राप्त करने के लिए। समर्थ योजना 2021 की शुरुआत केंद्र सरकार द्वारा की गई है। प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इस योजना को 2017 में लागू किया गया था, जिसमें लगभग तीन साल में 10 लाख युवाओं को कौशल प्रशिक्षण देने का लक्ष्य रखा गया है, जिससे कि 10 लाख लोगों को रोजगार प्राप्त हो सकेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व तंबाकू निषेध दिवस हर वर्ष किस तारीख को मनाया जाता है? Option A thirty first May, option B first January, option C fifteenth August या ऑप्शन डी सेवन जुलाई। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए थर्टी फर्स्ट मई। इस साल की थीम क्या है? कमिट टू क्विट, यानी छोड़ने के लिए प्रतिबद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक उपज देने वाली किस्मों के कार्यक्रम से कृषि क्षेत्र में हरित क्रांति की शुरुआत हुई। ऑप्शन ए उन्नीस सौ छाछठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्तर, ऑप्शन सी उन्नीस सौ अठहत्तर या ऑप्शन डी उन्नीस सौ सतासी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ छाछठ। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की ग्रामीण विकास हेतु प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना कब शुरू की गई? ऑप्शन ए दिसंबर 2000, ऑप्शन बी मई उन्नीस सौ पचानवे, ऑप्शन सी मई उन्नीस सौ निन्यानवे या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिसंबर 2000। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य ग्रामीण इलाकों में 500 या इससे अधिक आबादी वाले सड़क संपर्क वंचित गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ना है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत जिले में अब तक तीन सौ पचानवे सड़कें निर्मित हो चुकी हैं। योजना के निर्धारित नियम के अनुसार सभी सड़कों की चौड़ाई 3.75 मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस व्यवस्था में भूमि पर ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व होता है? ऑप्शन ए जमींदारी, ऑप्शन बी महालवाड़ी व्यवस्था, ऑप्शन सी रैयतवाड़ी व्यवस्था या ऑप्शन डी काश्तकारी व्यवस्था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महालवाड़ी व्यवस्था। महालवाड़ी व्यवस्था ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा सन 1622 में यूपी, पंजाब, मध्य प्रदेश में लागू की गई भू स्वराज की प्रणाली थी। यह भू स्वराज भारत के 30 परसेंट भूभाग पर लागू किया गया। यह व्यवस्था में महाल या गांव के जमींदारों या प्रधानों के बंदोबस्त के लिए किया गया। इसमें गांव के प्रमुख किसानों को भूमि से बेदखल करने का अधिकार था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम पंचायत स्तर पर भू राजस्व अधिकारी कौन होता है? ऑप्शन ए ग्राम प्रधान, ऑप्शन बी RAJASVA LEKHPAL, ऑप्शन सी चकबंदी लेखपाल या ऑप्शन डी जिलाधीश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चकबंदी लेखपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना 1988 में किस संस्था द्वारा चलाई गई? ऑप्शन ए भारत सरकार, ऑप्शन बी राज्य सरकार, ऑप्शन सी सामाजिक संस्था या ऑप्शन डी आईसीएआर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option D ICAR. Next question, Swajal Dhara योजना का प्रारंभ कब किया गया? ऑप्शन ए 2000, ऑप्शन बी 2001, ऑप्शन सी 2002 या ऑप्शन डी 2003। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2002। स्वजल धारा योजना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई है। गांव में रहने वाले सभी लोग इस योजना के लाभार्थी थे। स्वजल धारा के अंतर्गत स्वीकृत योजनाओं समुदायों द्वारा लागत पूंजी में 10% सामुदायिक आंशिक रूप से अग्रिम नगद अंशदान अनिवार्य होगा। तो फ्रेंड्स, आज का सेशन यहीं कंप्लीट होता है। Thank you friends, hit like and subscribe button for upcoming videos.